दक्षणी लेबनान से सटा उत्री इसराइल हिजगुला के हमलों की आग में जल रहा है। लगातार एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। दरसल इस बार हिजगुला ने कैला बैरिक्स में बने इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पर ताबर तोड तरीके से बंबारी की है। साथ ही जारिद बैरिक्स के पास अबुदाजा हिल और तालेत अलकरंतीना में इसराइली सैने की खठा हो रहे थे जिन पर हिजगुला ने मौका पाते ही हमला कर दिया। हिजगुला का कहना है कि उसने कबजेवाले कफार चौबा में भी रोईशत अलाम में IDF पर रॉकेट प्रोपेल्ड हत्यारों से हमला किया है। हिजगुला का ये भी कहना है कि उसने अलमर्ज में भी गोलब आरूद बरसाया है। सबसे बड़ी बात ये है कि इन हमलों से पहले हिजगुला ने इसराइल की गोलन ब्रिगेट के हेड़क्वाटर्स पर एक बहुत बड़ा ड्रोन अटेक किया था। हिजगुला शारगा बैरेक्स की इजोग 621 यूनिट में बने गोलानी ब्रिगेट्स के हेड़क्वाटर पर हुआ था। हिजगुला ने इसराइल के बक्तरबंद वहनों पर गाइड़ेड मिसाइले भीदा गी है। इसमें उसने कहा कि पहले तो उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में IDF पर निगरानी रखी और जैसे ही इसराइली सेना की गाड़ियां हमले वाली जगापर पहुची तो उनके उपर अटेक कर दिया गया। वहीं इसराइली सेना ने भी माना है कि पश्चमी अलजलील में हुए ड्रोन हमले में उसके छे जवान गायल हुए है। IDF के मुताबिक ड्रोन्स का मलबा कैला बेस के आसपास गिरा है। वहीं इसराइली मीडिया का कहना है कि रूट नंबर चार के पास दक्षणी नहारिया में कुछ सेटलर्स भी घायल हुए हैं और इसी इलाके में इसराइली इंटरसेप्टर मिसाइले आकर गिरी हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक इस घटना में कम से कम 19 लोग घायल हुए हैं और इन में से एक व्यक्ती गंभीर रूप से घायल हुआ है। जिस से ये इलाका प्रभावित हुआ है। वह हिजगुल्ला के कई ड्रोन नहारिया और आर्मी बेस में जाकर फटे हैं जिन से भारी नुक्सान हुआ है। कर देशाएं कर देशाएं कर दो कर दो झाल झाल